नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री ने कहा, पिछड़ों के लिए आरक्षण की मांग लगातार करते रहेंगे। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य के गांवों का विकास होगा तभी राज्य का विकास होगा। हमारी प्राथमिकता गांवों के विकास की है। पिछड़ों के आरक्षण को लेकर हमने नीति आयोग की बैठक में अपनी मांगे रखी है। हम लगातार आरक्षण का प्रतिशत बढ़ाने की मांग करते आ रहे हैं और आगे भी लगातार मांग करते रहेंगे। बता दें, रविवार की शाम राजधानी लौटने पर मुख्यमंत्री हवाई अड्डे पर मीडिया से बात कर रहे थे। मुख्यमंत्री नीति आयोग की बैठक में भाग लेने के लिए शुक्रवार को ही दिल्ली रवाना हुए थे। वहीं शनिवार को प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में नीति आयोग की बैठक में अनेक राज्यों ने हिस्सा लिया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि नीति आयोग और प्रधानमंत्री के सामने Jharkhand की ओर से जितनी मांगे रखी गई है, वे सभी पब्लिक डोमेन में आ गई है। प्रधानमंत्री ने बैठक में कहा है कि राज्य विकास करेंगे तभी देश का विकास होगा। मुख्यमंत्री ने कहा है कि यही बात राज्यों के साथ भी लागू होती है। राज्यों के अंदर जब गांव का विकास होगा तभी राज्य का विकास होगा। Ranchi समेत Jharkhand के कई जिलों में कल से दो दिन आंधी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। बारिश से जहां राहत की उम्मीद है, वहीं आंधी से क्षति की भी अंदेशा है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने 30 और 31 मई के लिए आंधी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। इनमें राज्य के उत्तर पूर्वी के जिलों देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज, दक्षिणी भाग के पूर्वी व पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां के अलावा मध्य भाग में Ranchi के अलावा बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी व रामगढ़ में मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ सतही हवा चलेगी। हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा रह सकती है। वहीं Jharkhand के कुछ इलाकों में हल्की बारिश भी हो सकती है। बता दें, 31 मई के बाद अगले पाँच दिनों तक अधिकतम तापमान में चार से पाँच डिग्री तक बढ़ोतरी हो सकती है। इससे तपिश बढ़ने का अनुमान है। बता दें कि कुछ दिनों से मौसम में उतार चढ़ाव लगातार जारी है। सावन होगा उनसठ दिनों का, आठ सोमवारी होगी। महादेव को समर्पित सावन माह में इस बार अधिक मास लग रहा है। उन्नीस वर्षों बाद ऐसा संयोग हो रहा है जब सावन माह में अधिक मास लग रहा हो। ऐसे में यह सावन लगभग उनसठ दिनों का होगा। बता दें, पंचांग के अनुसार श्रावण मास की शुरुआत चार जुलाई 2023 से हो रही है। वहीं 31 अगस्त 2023 को समाप्त होगा। शिव भक्तों को महादेव की उपासना के लिए दो माह का सावन मिलेगा। चार जुलाई से 31 अगस्त तक सावन रहेगा। मंगलवार से शुरू हो रहे सावन की पूर्णाहुति गुरुवार को होगी। इस दौरान कुल आठ सोमवारी पड़ रहे हैं। देवघर में भी श्रावणी मेला 31 अगस्त तक चलेगा।
बता दें, खड़ेश्वरी मंदिर के पुजारी राकेश पांडे बताते हैं कि सावन मास महादेव को समर्पित है, लेकिन अधिक मास के स्वामी श्री विष्णु हैं, इसलिए इसे पुरुषोत्तम मास भी कहते हैं। इस बार सावन में पड़ने के कारण यह अधिक मास और भी विशेष हो गया है, क्योंकि इस मास में जो भी जातक निष्ठापूर्वक भगवान का चिंतन मनन करेगा उन्हें हरि और हर दोनों की कृपा प्राप्त होगी। jac board इंटर कला और वाणिज्य का रिजल्ट 30 या 31 मई को, इंटरमीडिएट आर्ट्स और कॉमर्स का रिजल्ट 30 या 31 मई को जारी हो जाएगा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल इसकी अंतिम चरण की तैयारी में लगा है। रिजल्ट संबंधित सारी प्रक्रियाएं सोमवार तक पूरी कर ली गई तो 30 मई को ही रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। वहीं अगर इसमें एक दिन की देरी हुई तो 31 मई को नतीजे जारी किए जाएंगे। बता दें, इंटरमीडिएट आर्ट्स में करीब दो लाख बारह हज़ार छात्र छात्राएं शामिल थे, जबकि इंटरमीडिएट कॉमर्स में अड़तीस हज़ार परीक्षार्थी शामिल हुए थे। इसकी परीक्षाएं चौदह मार्च से पाँच अप्रैल तक हुई थी। वहीं तेईस मई को ही जैक ने मैट्रिक और इंटरमीडिएट साइंस का रिजल्ट जारी किया है। जैक ने 24 अप्रैल से उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन शुरू किया था, जिसके एक महीने में परिणाम जारी किए जाने शुरू किए गए हैं। हज यात्रियों का जत्था 29 और 30 मई को Ranchi से कोलकाता होगा रवाना। राजधानी से हज यात्रियों का जत्था 29 व 30 मई को हटिया कोलकाता क्रिया योग्य ट्रेन से कोलकाता रवाना होगा। वहां पहुंचकर यात्री सीधे हज हाउस जाएंगे, जहां उनके ठहरने का इंतजाम किया गया है। यात्रियों को राज्य हज कमेटी के कार्यालय में रिपोर्टिंग करनी है। यहां कागजी प्रक्रिया कर उन्हें टिकट दिया जाएगा। रिसालदार बाबा दरगाह कमेटी के तीन सदस्य भी हज पर जा रहे हैं। इनमें मंजूर हबीबी, गुलाम खाजा व मजीबुल हक शामिल हैं। बता दें, एक जून से हज यात्रियों का जत्था कोलकाता से मदीना के लिए उड़ान भरेगा। छिनतई मामले में सोने की चैन निगलने वाले आरोपी का जल्द होगा ऑपरेशन। राजधानी की पुलिस ने छिनतई की घटनाओं पर रोक लगाने के उद्देश्य से कार्रवाई की है, जिसमें महिला से सोने के चैन की छिनतई करने वाले एक आरोपी को रविवार को जेल भेज दिया। जगन्नाथपुर थाना की पुलिस ने बताया है कि आरोपी अर्जन जफर को महिला से छिनतई के आरोप में गिरफ्तार किया गया था, जिसे रविवार को जेल भेजा गया। वह हिंद पीढ़ी का रहने वाला है। पूछताछ में आरोपी ने पुलिस के समक्ष अपना जुर्म स्वीकार कर लिया है। उसने पुलिस के समक्ष छिनतई की दो वारदातों को अंजाम देने की बात स्वीकारी है। हालांकि पुलिस का कहना है कि आरोपी जफर का साथी सलमान साथी अपराधी है। उसके खिलाफ कई थानों में मामले दर्ज हैं और वह कई बार जेल भी जा चुका है। पुलिस उससे भी पूछताछ करेगी, लेकिन पहले उसका ऑपरेशन हो जाएगा।
Ranchi जमीन घोटाला मामले में ईडी ने तेज की जांच। राजधानी में हुए करोड़ों रुपए की जमीन घोटाले में ईडी की जांच में हर दिन नए तथ्य सामने आ रहे हैं। ईडी अब नए तथ्यों पर अपने जांच की दिशा में आगे बढ़ रही है। इस मामले में अब ईडी रजिस्ट्रार ऑफ इंश्योरेंस के द्वारा कोलकाता में दर्ज एफआईआर को भी टेक ओवर करेगी। बता दें, Ranchi के वैसे आपराधिक गिरोह जो कोलकाता जाकर कागजों की हेराफेरी करते थे, उनके खिलाफ अब नए सिरे से जांच होगी। इस हेराफेरी को लेकर कोलकाता में भी रजिस्ट्रार ऑफ इंश्योरेंस ने अपने कार्यालय की जांच कराई तो पाया कि वहां भी कई कागजों में हेराफेरी की गई है, जबकि कई सारे दस्तावेज भी गायब कर दिए गए हैं। Jharkhand से 2018 में लॉन्च हुई थी आयुष्मान भारत योजना। Jharkhand सहित पूरे देश में पीएम मोदी के 9 साल के कार्यकाल को एक तरफ जहां कांग्रेसी बदहाल का काल बता रहे हैं, वहीं भाजपा पीएम मोदी के 9 साल की कार्यकाल की उपलब्धियां गिना रही है। बता दें, इसी कार्यकाल में Ranchi से आयुष्मान भारत योजना की लॉन्चिंग हुई थी। Jharkhand में योजना की क्या है स्थिति और सरकारी आंकड़े क्या है, आइए जानते हैं। बता दें, पीएम मोदी के 9 वर्षों के कार्यकाल को भाजपा जहां आज़ाद भारत का स्वर्णिम कार्यकाल बता रही है, वहीं कांग्रेस सहित पूरा विपक्ष मोदी के 9 साल के कार्यकाल को बदहाली के 9 साल बता रहे हैं। कांग्रेस महंगाई, बेरोजगारी, महिला सुरक्षा, देश की आर्थिक स्थिति, पुलवामा का सच सहित तमाम मुद्दों पर भाजपा को घेर रही है। वहीं भाजपा का कहना है कि मोदी सरकार ने अपने 9 साल के कार्यकाल में कई महत्वपूर्ण कार्य किए, उनमें से एक आयुष्मान भारत योजना की लॉन्चिंग Jharkhand की धरती से की थी। जेएमएम के 90 सवाल, पीएम मोदी के 9 साल के कार्यकाल पर झामुमो का कटाक्ष। केंद्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार 9 साल पूरा कर चुकी है। इसको लेकर कांग्रेस पार्टी पीएम मोदी से 9 सवाल कर रही है। इसी कड़ी में Jharkhand मुक्ति मोर्चा पीएम मोदी से 90 सवाल करके उनका जवाब मांग रही है। Ranchi में जेएमएम की प्रेस वार्ता में पार्टी नेता ने कहा है कि Jharkhand की ग्रामीण जनता भाजपाइयों का इंतजार कर रही है, क्योंकि 9 साल में किए वादे का हिसाब जनता उनसे लेगी। नमो क्रिकेट कैंप 1 जून से 10 जून तक। Ranchi में क्रिकेट की अपार संभावनाओं को ध्यान में रखते हुए Ranchi के सांसद संजय सेठ द्वारा नमो क्रिकेट कैंप का 10 दिवसीय आयोजन किया जा रहा है। क्रिकेट की प्रतिभाओं को तराश कर और बेहतर किया जा सकता है। बता दें, Ranchi में कई ऐसे प्रतिभावान खिलाड़ी हैं जिनका मनोबल बढ़ाने की आवश्यकता है, बेहतर प्रशिक्षण की आवश्यकता है ताकि वे अपने राज्य और देश का नाम रोशन कर सके। नए संसद भवन के उद्घाटन से राष्ट्रपति को दूर रखना अपमान, कांग्रेस। संसद के नए भवन के उद्घाटन कार्यक्रम से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपति को दूर रखे जाने की कांग्रेस एक बड़ा राजनीतिक मुद्दा बनाएगी। Ranchi के बिरसा चौक पर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के नेतृत्व में कांग्रेस ने धरना दिया और मोदी सरकार पर निशाना साधा। बता दें, संविधान के अनुच्छेद उनासी का हवाला देते हुए कांग्रेस नेताओं का कहना है कि संविधान में स्पष्ट प्रावधान है कि संसद के तीन अंग राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा हैं। ऐसे में राष्ट्रपति को ही ऐतिहासिक संसद भवन के उद्घाटन कार्यक्रम से दूर रखना यह साबित करता है कि भाजपा की सोच अनुसूचित जाति जनजाति विरोधी है।
पीएम मोदी ने खूंटी के जल संरक्षण की तारीफ की। मन की बात कार्यक्रम के 101वें एपिसोड में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Jharkhand के खूंटी जिले का जिक्र किया है। पीएम ने खूंटी में जल संरक्षण के लिए ग्रामीणों द्वारा किए जा रहे प्रयास की सराहना की। पीएम ने कहा है कि पानी के सदुपयोग से जुड़ा एक प्रेरक प्रयास Jharkhand के खूंटी जिले से हो रहा है। पीएम ने बताया है कि खूंटी में लोगों ने पानी के संकट बचने के लिए बोरी बांधकर रास्ता निकाला। बोरी बांधकर पानी इकट्ठा होने के कारण यहाँ साग सब्जियों की पैदावार भी हो रही है। इससे यहाँ के लोगों की आमदनी भी बढ़ने लगी है और लोगों की ज़रूरतें भी पूरे होने लगी है। जेल से ही अमन ने कंपनी के अफसर से मांगे थे पाँच करोड़। Ranchi स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में बंद रहने के बाद भी गैंगस्टर और अपराधी खुलेआम रंगदारी मांगते हैं। Ranchi पुलिस की प्रारंभिक जांच में इसकी पुष्टि हुई है, जिसके बाद प्राथमिकी दर्ज कर आगे की जांच की जा रही है। प्रारंभिक जांच में यह पुष्टि हुई है कि बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में बंद रहने के दौरान गैंगस्टर अमन साहू, अमन सिंह, सुजीत सिन्हा व अन्य अपराधी रंगदारी वसूलने, धमकी देने, जेल मैनुअल का उल्लंघन व अन्य अवैध कार्यों के लिए अवैध तरीके से मोबाइल का इस्तेमाल करते थे। Ranchi पुलिस का मानना है कि कारा के अंदर इतनी अधिक संख्या में अवैध तरीके से मोबाइल हैंडसेट और सिम का प्रयोग बिना कर्मियों की संलिप्तता से संभव नहीं। इन अपराधियों का आतंक ऐसा है कि कोई भी व्यक्ति उनके खिलाफ खुलकर सामने नहीं आता। Jharkhand में शराब के लिए होलोग्राम छापने वाली कंपनी को हटाया जाएगा। Jharkhand सरकार होलोग्राम छापने वाली company Prism Holographics and Film Securities प्रली से काम छीनने की तैयारी कर रही है। छत्तीसगढ़ शराब घोटाले में उक्त कंपनी के फंसने होने की वजह से सरकार के स्तर से यह कदम उठाया जा रहा है। Jharkhand सरकार ने इस कंपनी को पाँच साल तक के लिए शराब की बोतलों पर लगाया जाने वाला होलोग्राम छापने का काम दिया था। अब नई शराब नीति के तहत राज्य में शराब का कारोबार मई 2022 से शुरू हुआ था। गौरतलब है कि यहाँ नई शराब नीति से सलाहकार के रूप में अरुण पत्ती त्रिपाठी को नियुक्त किया गया था। 9 जुलाई को होगा Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता। राज्य के सरकारी व गैर सरकारी संस्थानों में संचालित कृषि एवं संबद्ध विषयों में स्नातक पाठ्यक्रम में नामांकन के लिए Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2023 9 जुलाई को होगी। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए 29 मई से ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद ने इसे लेकर सूचना जारी कर दी है। परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 20 जून निर्धारित की गई। इच्छुक अभ्यर्थी समय रहते फॉर्म भरकर परीक्षा में भाग ले सकते हैं। धन्यवाद।